नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सूजी का एक स्वादिष्ट नाश्ता बनाना सिखा रही हूँ, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगा, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में या घर के सदस्यों के लिए बना के उन्हें खिला सकते हैं। सब लोग बहुत ही खुश होंगे, बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बन के तैयार होता है। आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कटोरी सूजी ले ली है। उसमें मैंने जितनी सूजी ली है उसका आधा दही मिलाना है। दही मिला दही मिला के ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। हमने इसमें एक गाजर काट लिया है, शिमला मिर्ची की मात्रा बहुत कम है, एक प्याज भी हमने इसमें महीन महीन काट के मिला लिया है। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाएँगे। यहाँ पर हमने आधा गिलास पानी मिलाया, स्वाद अनुसार नमक मिलाया है। उसके बाद हम इसमें मैगी मसाला डालेंगे। एक पाउच करीब मैंने इसमें मैगी मसाला डाल दिया है और थोड़ा सा चाट मसाला, जिससे हमारा नाश्ता चटपटा सा बनेगा। बहुत ही सुन अच्छा खाने में और देखने में तो कलरफुल ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा पानी फिर से हम यहाँ डालेंगे। किस तरह का बैटर चाहिए वो आप देखते जाइए वीडियो में। हमने इसमें वन फोर्थ गिलास पानी फिर से डाला है। अब इसको हमने रेस्ट के लिए रख दिया है। आधा घंटा रेस्ट के बाद हमारा बैटर इस तरह से तैयार हुआ है। अगर आपका बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी यहाँ पर आप फिर से मिला सकते हैं। अब यहाँ पर हम एक पाउच इनो डालेंगे, जिससे ये काफ़ी सॉफ्ट फूला फूला सा अच्छा बनेगा। आप यहाँ पर खाने वाला सोडा भी डाल सकते हैं। उसको डालने के बाद हमने इसे थोड़ा सा मिलाना है, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं, सिर्फ एक मिनट हमने इसे मिला लेना है। उसके बाद हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हमने घी डाल दिया है। इसको हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। ये पहली बार बना रहे हैं, चिपके ना, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा घी की मात्रा ज़्यादा रखे हैं। पहले रॉड में, दूसरी बार में आप थोड़ा कम भी घी लगाएँगे तो चल जाएगा। पाँच मिनट तक हमने इसे ढक्कन लगा के पका लिया है। देखिए एक साइड से कितना बढ़िया कुरकुरा पक के तैयार हो गया है। ये देखिए दूसरी साइड भी हम पाँच मिनट इसे।